नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel social Sewa. देखिए दोस्तों, haryana में जो बुढ़ापा पेंशन है वो आपको पता ही होगा कि परिवार पहचान पत्र के आधार पर आपकी ऑटोमेटिक जब वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाती है तो उसके बाद में आपकी बुढ़ापा पेंशन जारी कर दी जाती है। लेकिन बहुत से एप्लीकेंट, बहुत से ओल्ड एज पर्सन, बहुत से वृद्ध व्यक्ति ऐसे हैं जिनकी उम्र पैंसठ वर्ष, सड़सठ वर्ष और सत्तर वर्ष तक भी कंप्लीट हो चुकी है, लेकिन अभी तक उनकी बुढ़ापा पेंशन नहीं बनी है। इसका क्या कारण हो सकता है और किस प्रकार से आप जल्दी से जल्दी आप अपनी बुढ़ापा पेंशन बनवा सकते हैं, इसके लिए आपको क्या करना होगा, मैं आपको आज इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी दूंगा। देखिए दोस्तों, अगर आप haryana के स्थायी निवासी हैं और haryana से बिलोंग करते हैं तो आप ये पेंशन, बुढ़ापा पेंशन जो वृद्धावस्था सम्मान भत्ता होता है वो आराम से बनवा सकते हैं। देखिए, पहले क्या होता था कि आपको पेंशन के लिए फॉर्म भरकर डीएसडब्ल्यू डिपार्टमेंट में, जिला समाज कल्याण ऑफिस में जमा करवाना होता था। उसके बाद में विभाग द्वारा आपके documents की वेरिफिकेशन करके आपकी पेंशन जारी कर दी जाती थी। लेकिन जब से परिवार पहचान पत्र पोर्टल बना है उस टाइम से ऑफलाइन फॉर्म विभाग द्वारा लेने बंद कर दिए हैं और पेंशन परिवार पहचान पत्र के आधार पर बनाना स्टार्ट कर दी गई है। लेकिन दोस्तों, बहुत से व्यक्ति ऐसे हैं जिनका नाम अभी तक भी वृद्धावस्था पेंशन में नहीं आया। उनकी उम्र भी साठ वर्ष से अधिक हो चुकी, किसी की तो दस महीना, किसी की एक साल, किसी की दो साल, किसी की तीन साल, किसी की पाँच साल, फिर भी उनके पास मैट्रिक की सर्टिफिकेट भी है, उनके पास उनका बर्थ सर्टिफिकेट भी है, उनके पास उनका वोटर कार्ड भी है जिसमें उनकी उम्र दी हुई है, फिर भी उनका बुढ़ापा पेंशन सूची में नाम नहीं आया। तो आप किस प्रकार से जल्दी से जल्दी आप अपनी बुढ़ापा पेंशन बनवा सकते हैं और किस प्रकार आप अपनी पेंशन बनवा सकते हैं और समा-, वृद्धावस्था सम्मान भत्ता प्राप्त कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, सॉल्यूशन हर चीज़ का है। अगर आप चाहें तो किसी भी समस्या का समाधान आप आराम से कर सकते हैं। मैं आपको आज बता देता हूं कि आपके पास, आपके समाज में, आपके घर में, आपके पड़ोस में ऐसा कोई वृद्ध व्यक्ति है जिसकी उम्र साठ वर्ष से ऊपर हो चुकी है और उसकी अभी तक बुढ़ापा पेंशन नहीं बनी है, तो आप उसकी जल्दी से जल्दी मात्र एक या दो महीने के अंदर आप उसकी वृद्धावस्था पेंशन किस प्रकार से बनवा सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको तीन सेटअप से गुजरना होगा और जैसे ही आपके तीन सेटअप कंप्लीट होते हैं वृद्धावस्था पेंशन सूची में आपका नाम हंड्रेड परसेंट आ जाता है। मैंने बहुत से एप्लीकेंट हैं, बहुत से वृद्ध व्यक्ति हैं, बहुत से बूढ़े व्यक्ति हैं, ओल्ड एज पर्सन हैं, जिनकी पेंशन मात्र डेढ़ या दो महीने के अंदर परिवार पहचान पत्र बनने के बाद में बनवा दी। अब, अब आप कहेंगे कि आ, ये कैसे हो सकता है, तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपनी फैमिली आईडी बनवानी है और उसको चेक करना है कि उसमें आपकी फैमिली आईडी जो वृद्ध व्यक्ति है उसकी उम्र उसमें कितनी है। अगर उसकी साठ साल उम्र है तो कोई बात नहीं। उसके बाद में आपको चेक करना है कि उसकी परिवार की जो इनकम है वो कहीं तीन लाख रुपए से ज़्यादा तो नहीं है। अगर कोई वृद्ध व्यक्ति है और उसकी परिवार की इनकम उसकी फैमिली आईडी में तीन लाख रुपए से ज़्यादा है तो आप समझ लीजिए उसकी पेंशन नहीं बनेगी।
दूसरी बात, अगर उसकी फैमिली आईडी में वृद्ध व्यक्ति को कई बार देखा होगा कि वृद्ध व्यक्ति को ओल्ड एज पेंशनर किया हुआ है या फिर गवर्नमेंट एम्प्लॉय किया हुआ है, इस प्रकार कोई प्राइवेट कॉन्ट्रेक्चुअल एम्प्लॉय किया हुआ है, इस प्रकार अगर आपकी फैमिली आईडी में कोई ऑप्शन डाला हुआ है या फिर ऑलरेडी ओल्ड एज पेंशनर डाल रखा है तो दोस्तों आपकी पेंशन नहीं बनेगी। मैं आपको इसके लिए जो भी वृद्ध व्यक्ति है उसकी फैमिली आईडी को ठीक कीजिए। सबसे पहले ओल्ड एज पर्सन को अदर लेबर कर दीजिए कि वो कुछ भी काम नहीं कर, करता, या फिर उसको सीनियर सिटीजन की श्रेणी में डाल दीजिए, ठीक है। उसकी जब आप अपनी फैमिली आईडी ठीक करवा लेंगे, जैसे आप उस, उसमें आपने अपनी फैमिली आईडी ठीक करवाई, उसमें आपने अपनी इनकम ठीक करवाई, अपनी उम्र ठीक करवाई, उसके बाद भी आपका नाम नहीं आया तो आपको चेक करना है कि फैमिली आईडी में कोई व्यक्ति ऐसा तो नहीं है जो कोई गवर्नमेंट सर्वेंट हो, हो सकता है उसके वजह से भी आपका नाम नहीं आया हो। तो दोस्तों ये तीन सेटअप आपने चेक कर लेने हैं और आपने देखना है कि, कि क्या दिक्कत है। अपनी फैमिली आईडी को दोबारा से आपको अपडेट करवाना है। फैमिली आईडी जब आप अपडेट करवाएंगे तो आपको दोबारा से जो लेटेस्ट फैमिली आईडी है वो चेक करनी है। उस जब आप अपनी फैमिली आईडी अपडेट करवा देते हैं तो अब मैं आपको बताता हूं कि किस प्रकार आप जल्दी से जल्दी आप अपनी बुढ़ापा पेंशन बनवाएंगे। देखिए, जो भी वृद्ध व्यक्ति है सबसे पहले आपको देखना है कि उसकी एज वेरीफाई हुई है या नहीं। एज वेरीफाई देखने के लिए मैं आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक डाल दूंगा, वहां पर आप एज वेरीफाई देख सकते हैं। अगर एज वेरीफाई नहीं हुई है तो परिवार पहचान पत्र पोर्टल के माध्यम से ग्रीवेंस पोर्टल पर आप एज वेरिफिकेशन के लिए उसकी रिक्वेस्ट लगवाएंगे और जैसे उसकी एज वेरिफिकेशन होती है वहाँ पर आपके 50% चांस हो जाते हैं नाम आने के वृद्धावस्था पेंशन सूची में। उसके बाद में आप कहेंगे 50% के बाद, 50% के बाद क्या होता है दोस्तों, आपके अकाउंट वेरिफिकेशन, आपको अपने बैंक की डिटेल, आपने जो उस वृद्ध व्यक्ति है, जो बुढ़ा व्यक्ति है, उसके फैमिली आईडी में उसके अकाउंट की जो डिटेल डाली थी वो डिटेल अकाउंट आप चेक कर लीजिए कि कहीं उसका बैंक अकाउंट कहीं गलत तो नहीं है, आईएफएससी कोड कहीं गलत तो नहीं है। अगर आईएफएससी कोड और बैंक डिटेल अगर उसकी सही है तो दोस्तों आपको क्या करना है कि सरल haryana पोर्टल पर आपको अकाउंट वेरिफिकेशन के लिए रिक्वेस्ट लगानी होगी। अकाउंट वेरिफिकेशन के लिए जब आप रिक्वेस्ट लगा देते हैं तो आपका जब अकाउंट अप्रूव हो जाता है तो उसके बाद में आपके पेंशन बनने के 100% चांस हो जाते हैं। ठीक है दोस्तों, जैसे आप उसका अकाउंट वेरीफाई होता है तो ये समझिए कि 50% तो आपका एज वेरीफाई से काम हो गया। फिर सरल पोर्टल से आपने अकाउंट वेरिफिकेशन की रिक्वेस्ट लगाई और अकाउंट वेरीफाई हो गया तो आप समझिए आपकी 80% चांस हो गए पेंशन सूची में नाम आने के। उसके बाद में 20% दोस्तों आप कहेंगे 20% तो फिर वही बात है। 20% के लिए दोस्तों आपको देखना है कि आपके अपने परिवार पहचान पत्र की जो इनकम है वो 3 लाख रुपए से ऊपर तो नहीं है।
और अगर तीन लाख रुपए से कम भी आपके परिवार की इनकम है तो आपको देखना है वो वेरीफाई हुई है या नहीं। अगर आपके परिवार पहचान पत्र की इनकम वेरीफाई हो चुकी तो दोस्तों आपका हंड्रेड परसेंट नाम नेक्स्ट मंथ ही आ जाएगा पेंशन सूची में। अगर Income verification नहीं हुई तो आपको क्या करना है कि सरल पोर्टल से Income certificate के लिए फॉर्म अप्लाई कर देना है और जैसे ही आप Income certificate के लिए फाइल अप्लाई करेंगे तो जल्दी से जल्दी आपकी इनकम वेरीफाई हो जाएगी, या फिर आपको परिवार पहचान पत्र पोर्टल से ग्रीवेंस लगानी है। उसके बाद में जैसे ही आपकी Income verification होती है नेक्स्ट मंथ ही आपकी बुढ़ापा पेंशन सूची में नाम डाल दिया जाता है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, किसी भी वृद्ध व्यक्ति की वृद्धा व्यक्ति की ओल्ड एज पेंशन बनवानी है तो सबसे पहले आपको उसके अकाउंट की वेरिफिकेशन करवानी है। सरल पोर्टल पर अकाउंट वेरिफिकेशन के लिए रिक्वेस्ट लगेगी। उसके बाद में आपको उसकी एज वेरिफिकेशन के लिए परिवार पहचान पत्र पोर्टल से रिक्वेस्ट लगाएंगे। उसके बाद में Income certificate के लिए फॉर्म अप्लाई कर देंगे और अपने इनकम की ग्रीवेंस की एप्लीकेशन लगाएंगे। जैसे ये तीन सेटअप कंप्लीट होते हैं, जो भी वृद्ध व्यक्ति है उसका बुढ़ापा पेंशन सूची में नाम जल्दी से जल्दी परिवार पहचान पत्र के माध्यम से आ जाता है। और विभाग के कर्मचारी जैसे आपका नाम ओल्ड एज सूची में आता है तो आपको डीएसडब्ल्यू डिपार्टमेंट से, जिला समाज कल्याण ऑफिस से, जो बुढ़ापा पेंशन ऑफिस होता है वहाँ से क्लर्क या कोई भी कर्मचारी आपके घर पे आता है और आपके पास जो भी आपका कोई आधार कार्ड, वोटर कार्ड, कोई एक आईडी लेता है और आपके आईडी लेकर आपकी फ़ोटो के साथ आपके सिग्नेचर लेता है और जब सिग्नेचर लेने के बाद में वो अपने मोबाइल से पोर्टल के ऊपर आपका डाटा अपलोड कर देता है तो आपकी pension next month account verify होगा और उससे अगले मंथ ही आपके अकाउंट में पेंशन डाल दी जाएगी। तो दोस्तों अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई समस्या है बुढ़ापा पेंशन से संबंधित तो आप मुझे कमेंट करिए, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। दोस्तों आप किसी भी वृद्ध व्यक्ति की सेवा करना चाहते हैं, थोड़ी सी भी समाज सेवा करना चाहते हैं तो प्लीज़ आप ये तीन सेटअप कंप्लीट करके उस वृद्ध व्यक्ति की बुढ़ापा पेंशन बनवा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप इस प्रकार की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस चैनल पर मैं इस प्रकार की वीडियो डालता रहता हूँ। Thank you.